रास्ते में अनेक जुगों पर मैं रुका, सब साथियों ने स्वागत किया और वो सारी पुरानी यादें ताजा हो गई 2009 में जब पहली बार मैं अजमेर आया था चुनाव लड़ने के लिए क्योंकि दो साल लोक सबाद छेतर आरक्षित हो गया था तो मैं 2009 में पहली बार अजमेर में आया था तो बहुत से साथियों ने कहा कि अजमेर लोक सबाद छेतर में जो इतिहास रहा मां कॉंग्रेस पार्टी का कोई बहुत ज़्यादा मजबूत इतिहास नहीं था लेकिन कुछ ऐसा इस धर्ती में है जो मुझे वो खीच कर यहां पर लाया और सच में 2009 में आप सब लोगों ने जो आशिरवाद और प्यार दिया जो ताकत दी वो आज भी मुझे याद है यहां से सांचत रहे मुझे अब लगबग 10 साल हो गए लेकिन जब भी मुझे आने का मौका मिला काडिकरम में चुनाव परचार में लोगों से मिलने के लिए वो ही प्यार वो ही अपनापन वो ही सने मुझे मिला और वो आज मुझे देखने को मिला मैं आप सब लोगों का बहुत बहुत आबारी हूँ विजनेगर का मसूदा का जमेर के लोगों का हमारे कारे करताओं का मैं बहुत से लोगों को देख रहा था जो 2009 में मेरे चुनाव परचार में काम कर रहे थे उनके कुछ-कुछ बाल सफेद होने शुरू हो गए उनके बच्चे पहले दूसी चोती उपड़ते थे अब कॉलिज में हो गए कोई दादा नाना बन गए लेकिन ये पीडी और समय निकलता रहता है लेकिन रिष्टा, जुडाव, अपनापन वो कभी तूडता नहीं और मैं तो कहता हूँ कि समय के साथ वो और गहरा होता जाता है पूरे परदेश में मुझे जाने का मौका मिलता है जब मैं परदेश कॉंगर्स कमिटी का धक्ष था पांच साल लगातार आप लोगों ने मेरे साथ संगर्स किया और हमारी पार्टी की सरकार बनी आज फिर चुनाव हमारे सामने है तीन महिने के बाद राजिस्थान में, चतिसगड़ में, मद्परदेश में, तेलंगाना में विदान सभा के चुनाव होंगे और ये चुनाव तै करेंगे कि 2024 के अंदर जो लोग सभा का चुनाव होगा, उनके परणानों बहुत बाहरी असर परेगा इन विदान सभा के चुनाव के जो नतीज़ी आएंगे, उसका लोग सभा पर बहुत परभाब पढ़ता है पूर बहुमत की सरकार बनी, बहुत सालों के बाद एक पूर बहुमत की सरकार दो बार बनी एक विश्वास लोगों ने दिया था बहाजपा को, मुझे दुख के साथ कहना पड़ता है कि नौ सालों में हर वर्क आज अपने आपको ठगावा महसूस करता है हमारी माताए बहने यहाँ पर मौझूद है, हमारे किसान भाई मौझूद है हर वर्क को वोट लेने के बाद सिरफ पीडा, दुख और परिशानी देने का काम किया है किसानों के तीन काले कानून बनाए, साल बर तक किसानों ने दिल्ली में राजधानी में धरना दिया सेंकड़ों लोगों ने आत्मत्या करी, तब जाके इस सरकार ने उन कानून को वापिस लिया और तुष्ता का क्या हाल है, मुझे पीडाज बात किया कि इस देश और परदेश में जो खाई है, अमीर और गरीब की वो लगतार बढ़ती जा रही है आज गरीब आदमी गरीब किसान जो महिने में दस पीस जार रुपे कमाता है, वो अपने दो बच्चे पाल नहीं सकता आज फल, फूल, साख, सब्ची, जो भी चीज बजारे मिलती है, उसकी कीमतें आस्मा चू रही है गैस का सिलेंडर 1112 रुपे का मिल रहा है, टमाटर तो 200 रुपे केलो हो गया था तो महंगाई को नियंतरत करने के लिए केंड की सरकार ने जोटे मू ये तक नहीं बोला कि हम कोशिश करेंगे, हम दाम कम करने के कौशिश करेंगे, नहीं साब, उनको मालुम है चुनाव आएगा तो बाशन देने पहुँच जाओ नियुकरी मिल रही है ना ग्रेणियों के जीवन को создь बेहतर करने के लिए महंगाई को कम किया जा रहा है विकास के नाम पर इतना बड़ा मुल्क हमारा है ये जो विकास हो रहा है तो हो ही रहा है लेकिन सरकार ने ऐसा कौन सा काम किया है जिस से आम बिक्ति को थोड़ा फाइदा मिले मैं मनमों सिंग जी की सरकार में मंत्री थे हम दोग नरेगा लेकर आए गरीबों के लिए योजना ये लेकर आए आयोजन ऐसा करते थे कि जो गरीब आदमी उसकी जेब तक पैसा पहुंचे आज दुख की बात मुझे कहना पड़ रहा है कि केंडर की सरकार एक ऐसी सरकार ऐसी पार्टी के पास है जो केंडर में तो स बीजेपी को हिला हिला के जगाने की कोशिश कर रहे है लेकिन ये पार्टी जगने वाली नहीं है राजिस्थान में बीजेपी का जो हाल है आपके सामने है लोग तंत्र में विबक्ष की पार्टी का एक बहुत बड़ा भूमिका होती है सरकार की भी होती है विबक्ष की भ होंगे पिश्ले 25-30 साल से क्या हो राह है पांच साल सरकार कॉंगरिस के बनती है पांच साल बाच्वा की बनती है यह लगातार पांच-5 साल का करम जलता आ रहा है कि मुझे एसा हैसा हो रहा है इस बार कि 2023 में इतिहांस रचा जाएगा और पुने कॉंगर्स पार्टी की सरकारियाब बनेगी वो इसलिए बनेगी कि हम लोगों ने अपने अपने छेत्रों में काम किया है मुझे कहने में कोई संकोच नहीं है राकेश पारिक साहब मारे विदायक बन कर गए मसूदा से इन पांच सालों में सचवाले हो, मंतरी का घर हो, मंतरी का दफ्तर हो उसके पीछे पढ़ पढ़ कर पानी हो, बिजली हो, चिकित्सा हो, स्कूल हो, सड़क हो, जो भी हो पारिक साहब ने उनके प्राण भी ले मंद्रियों के लेकिन आपके छेत में काम करवा कर लेकर आये हैं मैं उनका बहुत सादुबा देना चाहता हूँ जब मैं सरकार में था मैं इसलिए कह रहा हूँ जब मैं सरकार में था तो मेरा भी कुर्ता छोड़ा नहीं विदानसवा के अंदर, सचवाले के अंदर खीच खीच के खीच की सड़क, हैंट पॉम, बिजली, पानी जो करा सकते थे मसुदा के लिए कराया और मेरा भी मसुदा के पती दिल में एक खास जगह है इसलिए जितना ज़्यादा हो सका, हम लोगों ने मसुदा विदानसवा छेतर में काम कराने के कोशिश करी है तो साथे हो, इस चुनाव के अंदर बहुत सोच समझ कर हमें अपने मत का परयोग करना है और मैं जानता हूँ कि पिशली बार जब दिलानसवा चुनाव होए थे तो इस छेतर से बहुत लोग चुनाव लड़ गए थे लेकिन आपकी आशरवाद से कॉंग्रेस पार्टी जीत कर गई थे और ये बात जो पालिक साब ने बोली है मैं भी दोहराना चाहता हूँ तरह तरह की बाते आएंगी कोई चर्चा करेगा कोई संबाद करेगा कोई घोशना करेगा कोई अफवा फेलाएगा लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि मसुदा विजान सबाद छेट से कॉंग्रेस पार्टी जीत कर जाएगी और आपके दम पर जीत कर जाएगी अब ऐस जब चुनाव आते हैं उससे पहले बहुत सारे चुनाव से ठीक्स पहले चुनाव से पहले बहुत से नेता बहुत से दल बहुत से वक्ता अलग-अलग जुलों में जाएगे और मैं जानता हूँ और मैं जानता हूँ कि अजमेर के अंदर भी बहुत सारे लोग या तो आ रहे हैं या आने की कोशिश कर रहे हैं चुनाब से पहले बात रखेंगे यहाँ जाएंगे वहाँ जाएंगे और बहुत लोगों ने कोशिश कर ली कि आज इस सभा में जो भागिदारी आप लोगों की है मैं डंकी के चोट से कह सकता हूँ कि सौ सुनार की और एक लोहार की आप लोग 36 कौम के लोग मजबूती से साथ लोग आपने हमेशा मेरा साथ दिया कॉंग्रिस पार्टी का साथ दिया जब जब मैंने समर्थन मांगा है आप लोगों ने भरपूर असीम आशिरवाद हम लोगों को दिया है आज भी हम लोग हर योजना, हर नीटी, हर कारिकम, हर बजट हमारा बनता है तो सब से पहली सिंता हमारी होती है नौजबानों की मदद कैसी हो सकती है किसान भायों की मदद कैसे हम दो कर सकते हैं और आने वाले समय में भी अगर हम सबको एक जोट रहना है अपना इतिहास रहा है ट्यार का, महबत का, भाईचारे का उसको बरकरार रखना है राकिश पारिक साभ आपके विदायक रहे लगबख साड़े चार साल हो गए मैं भी पहली बार विदान सभा में गया पंडी जी पहली बार विदान सभा में गये हम दोनों विदान सभा में अपने अपने छेतरों के लिए हमने काम किया लेकिन उससे भी ज़्यादा हमने संग्धोन पार्टी के लिए अपना काम और योगदान दिया है मैं उमीद रखता हूँ कि मसूदा विदान सभा छेत के मद्दातों से अपिल करना चाहता हूँ साथ लेकर यहाँ पर एक आत्मिता से इंसान का आचरन होता है उसका वैवार होता है उसकी मिनम्रता होती है उसकी शैली होती है और मुझे कहने में कोई संकोच नहीं है कि राकेश पारिक साहब ने हमेशा एक मिनम्र विक्ति के रूप में जनसिवक की रुप में आपका काम किया है इसलिए आज एक किसान समयलन के माद्दम से ये संदेश पूरे छेतर में जाना चाहिए कि सब लोग जाती धरम से उपर उठकर कॉंग्रेस पार्टी के साथ थे कॉंग्रेस पार्टी के साथ हैं और कॉंग्रिस पार्टी के साथ रहेंगे जहां तक मुझसे पहले वक्ता वेज सुलंकी जी बोल रहे थे राइन देचौदरी साब बोल रहे थे जोदपूर से आते हैं बहुत सारी बाते बोली कि मैंने भी अपनी बात जब मुझे रखनी होती है मैं संकोच नहीं करता हूँ मैं बेबाकी से अपनी बात को रखता हूँ मुझे लगता है जो पर्देश के हित में है नौजवालों के हित में है संग्ठन के हित में है पार्टी के हित में सरगार के हित में उन बातों को मैं रखता हूँ ताकि जनता के अवाज हम दिली जेपरु तक पहुंचा सकें आप सब लोगों से मैं उम्मीद रखता हूँ कि आपसी हमारा पाहिचारा प्रेम है इसको बना के रखें हमारे विरोधी दल के लोग हो सकता है इसी बातों को फैलाएं जिसमें आपस में टकराव हो या आपस में असेमती फैले लेकर आप समझदार लोग हो आज जो वेकास के काम होएं उसके लिए मैं पारिक साब आपको बहुत बदाई देता हूँ सेकड करोड रुपे के यहाँ पर काम होएं जनता को उसका लाब मिलेगा और आप लोगों ने इस छेट के लोगों ने हर समय समय कभी कभी राजनीत में अच्छा भी आता है बुरा भी आता है यह तो गाड़ी का चकर गूमता रहता है क्यो हो मोलोग जी गूमता रहता है तो अजवेर के लोगों ने मसूदा के लोगों ने हमेशा हमारे को संबल दिया है आशिरवाद दिया है और ताकत दिया है मैं उम्मीद करता हूँ कि यही प्यार प्रेम और आशिरवाद आपका भविश में बना रहेगा क्या करें मैं दो बाते कहना चाहता हूँ जीवन में जो राद गई सो बात गई जो समय निकल गया वो वापिस आने वाला नहीं है कि भविश में क्या होगा ये कोई जानता नहीं है इसलिए मजबूती से ताकत से एक जुट पर हम पात रहे और आने वाला समय आप लोगों का होगा पार्टी का होगा नौजवानों को होगा किसान होगा होगा और आप लोगों को पर मैं सुनो मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ दोनों हाथ खड़े करकर कॉंग्रेस पार्टी को समर्थे देंगे कॉंग्रेस पार्टी मात आए बेने भी आद खड़े करें कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी